हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज मैं जिस पौधे के बारे में बात करने वाली हूँ, वो कटीला पौधा है और एक हार्डी प्लांट है एक तरीके से कह लीजिए, जिसे फल के लिए लोग अपने गार्डन में ग्रो कर रहे हैं इस समय। तो ये पौधा है ड्रैगन फ्रूट का और मैंने इसे ऑनलाइन परचेज किया था। काफ़ी हेल्दी प्लांट मुझे डिलीवर्ड हुए थे फ़्लिपकार्ट से और प्राइस भी ज़्यादा कुछ ख़ास नहीं था, वन फिफ्टी में मिल गया था। तो मेरे पास ड्रैगन फ्रूट का दो पौधा है, जिनमें से एक तो थोड़ा सा और बड़ा है, ये मेरा छोटा वाला पौधा है जो रिपोर्टिंग के लिए अभी सही समय है। रिपोर्टिंग करने का के लिए मैं सोच ही रही थी कि मैं इसकी जल्द ही रिपोर्टिंग कर दूँगी, लेकिन उससे पहले ही इसमें कुछ चीज़ें हो गई जिसकी वजह से मैं अभी थोड़ा सा रुक के रिपोर्टिंग करूँगी इसकी, क्योंकि इसकी ये देखिए एक बड़ी सी टहनी थी जो मुझसे टूट गई। और फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा ध्यान देना है इनकी केयर करते समय, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा कांटे होते हैं, तो आपको ग्लव्स का इस्तेमाल करना है। अभी थोड़े दिन पहले ही मेरी उंगली में इसका एक कांटा लगा था और काफ़ी दर्द हुआ था उसमें, क्योंकि ये बहुत पतले पतले कांटे होते हैं, दिखते भी नहीं हैं। तो आपको केयर करनी है कांटों से। और मैं अभी इसकी रिपोर्टिंग नहीं करने वाली हूँ, अभी मैं इसकी कटिंग आज लगाने जा रही हूँ। तो चलिए देख, देखते हैं कैसे इसकी कटिंग लगा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसमें इतनी रूट्स बन गई हैं, जो रूट्स नीचे से निकल रही हैं, तो रिपोर्टिंग करना भी ज़रूरी है। मैं इस पौधे से जो मेरी टहनी टूटी है, मैं उससे ही आज एक कटिंग लगाने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, कटिंग इसकी आप कैसे लगा सकते हैं। ये मेरी साइड में टहनी थी जो काफ़ी लंबी थी और वो पानी देते वक्त मुझसे ही गलती से टूट गई थी, तो मैंने सोचा क्यों मैं इसे फेंकूं, इसे एक और पौधा तैयार कर लेते हैं। तो ये कटिंग आज मैं ग्रो करने वाली हूँ। और फ्रेंड्स ये कटने, ये जो टहनी मेरी टूटी है ये छः से सात इंच लंबी है, काफ़ी लंबी थी और ये साइड में निकल गई थी, इसलिए ये टूट गई है। मैं टूटी हुई टहनी से कटिंग लगाने जा रही हूँ, लेकिन अगर आप पौधे से कट करके टहनियाँ और कटिंग ग्रो करते हैं तो आपको सीजर से अच्छे से इसकी बराबर कटिंग निकाल लेनी है और कांटों से हाथ को अपने सबसे पहले सेफ रखना है। दूसरे नंबर पे जो बात आती है कि कैसे पॉट में लगानी है कटिंग, तो मैं तो हमेशा ट्रांसपेरेंट ग्लास ही यूज करती हूँ। बाकी आप अपनी चॉइस के हिसाब से कुछ भी यूज करिएगा। मैं इसमें इसलिए यूज करती हूँ ये ग्लास क्योंकि इसमें जब रूटिंग होती है तो रूटें हमें दिखने लग जाती हैं बाहर से, जिससे आसानी से पता चल जाता है कि हमारे कटिंग कितनी ग्रो की है, अब रिपोर्टिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, सारी चीज़ें पता चल जाती हैं रूट्स देख के। तो आप भी इस ट्रिक से कर सकते हैं, इस छोटे से पॉट में कर सकते हैं। बाकी आप अपनी चॉइस के हिसाब से जो पॉट आपको पसंद आता है आप उसमें कर सकते हैं।
कटिंग को ग्रो करने के लिए जो मिट्टी मैंने तैयार की है, उसमें एक हिस्सा क्यारी की मिट्टी है, एक हिस्सा रिवर सैंड है। जो कंस्ट्रक्शन साइड में यूज़ होती है, वो वाली रिवर सैंड यूज़ करनी है। मैंने वो रिवर सैंड यूज़ किया है और उसके बाद उसमें थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ कर लिया है, जिससे तीनों का मिक्सर अच्छे से तैयार कर लिया है। और रिवर सैंड और क्यारी की मिट्टी जब मिक्सर एक अच्छे मात्रा में तैयार होता है तो लगभग सारी कटिंग अच्छे से ग्रो होती है, क्योंकि रिवर सैंड में पानी रुकता नहीं है और कटिंग अच्छी चलती है। जड़ें ख़राब नहीं होती, जड़ें सड़ती भी नहीं हैं तो कटिंग के लिए बेस्ट ऑप्शन है। कटिंग लगाने के लिए मैंने पहले नीचे दो से तीन इंच टिकरी रख के मिट्टी डाल लेनी है और मिट्टी डालने के बाद ये देखिए ककरीली पथरीली मिट्टी थोड़ी सी है, इसमें रिवर सैंड भी मैंने मिला रखा है इस तरीके से। और उसके बाद कुछ दो तीन इंच मिट्टी आपको डालने के बाद अपनी कटिंग रख देनी है, क्योंकि कटिंग ऐसे अगर हम धंसा के लगाएँगे तो अच्छे से लगेगी नहीं और कांटे भी चुभने के चांस हो सकते हैं, इसलिए मैं विशेष ध्यान कांटों का रख रही हूँ, क्योंकि कांटे इसके बहुत नुकीले होते हैं। और इस तरीके से मैंने रख दिया। अब मैं ऊपर से सारी मिट्टी, जो भी मुझे मिट्टी जितनी डालनी होगी वो मिट्टी में डाल दे रही हूँ। आप इजीली इसकी कटिंग घर पे तैयार कर सकते हैं। जब अभी मेरा dragon fruits का पौधा जो है वो बहुत छोटा है, इसलिए मैं उससे ज़्यादा कटिंग नहीं लगा रही हूँ, लेकिन जैसे ही थोड़ा बड़ा होगा फिर ढेर सारे पौधे मैं इसके तैयार करूँगी। ये तो अभी मेरे पास एक टहनी टूट गई थी तो मुझे इसकी कटिंग ग्रो करनी पड़ रही है। बाकी इसकी कटिंग मैं ज़्यादा मात्रा में लगाऊँगी, क्योंकि जब भी कटिंग लगानी चाहिए तो ज़्यादा क्वांटिटी में लगानी चाहिए। अगर एक दो कटिंग ख़राब भी हो तो आपका कुछ पौधे आपके तैयार हो जाएं। अभी मेरे पास बहरहाल मेरा प्लांट ही मदर प्लांट छोटा है, इसलिए मैं ज़्यादा कटिंग नहीं ग्रो कर सकती। आपको कहीं से भी मिलती है कटिंग तो आप ला के ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज ये मैंने छोटी सी जानकारी dragon fruits के बारे में आपके साथ शेयर की, जो कटिंग से रिलेटेड थी, प्लांटिंग और फर्टिलाइज़र, रिपोर्टिंग, बाकी चीज़ें, फ्रूट कैसे बनेंगे, ये सारी चीज़ें मेरा जब पौधा बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा dragon fruits कितना ग्रोथ किया है। अभी दो से तीन महीने हुए हैं इसको लगाए हुए, मुझे लगता है अच्छी ग्रोथ हो रही है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे ऐसे और भी सारे पौधों के बारे में जानकारियाँ छोटी-छोटी आप तक पहुँचती रहें।
मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को thank you so much.